Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी गोभी के पराठों की रेसिपी। तो हम यहाँ पे फटाफट से गोभी तोड़ लेते हैं, इसके बाद हम बनाएंगे gobhi ke parathe. तो gobhi ke parathe बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तीन कप आटा लिया है। इसमें हम डालेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसके बाद इसको अच्छी तरीके से एकदम सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लेंगे, जैसे हम पराठों के लिए गूंदते हैं। तो ये जो गोभी है ये हमारे अपने ही खेत की है, हमने खेत से ली, एकदम फ्रेश गोभी है। gobhi ke parathe विंटर्स में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं, गर्मा गर्म gobhi ke parathe. इसको अच्छी तरीके से गूंदेंगे ताकि एकदम सॉफ्ट हो जाए और अच्छी तरीके से इसमें जो है लचीलापन आ जाए, ताकि पराठे जो है बेलते टाइम बिल्कुल भी फटे नहीं। तो देखिए आटा गूंद कर हो चुका है एकदम तैयार। अब फटाफट से हम गोभी को जो है कद्दू क्रश कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ की गोभी का इस्तेमाल किया है। सबसे पहले हम एक गोभी लेंगे, इसको अच्छे से वॉश करेंगे। उसके बाद हम इसको कद्दू क्रश कर लेंगे मीडियम साइज़ से। जो कद्दू क्रश का जो मीडियम वाला साइड होती है उसे हम इसको अच्छे से कद्दू क्रश कर लेंगे गोभी का। तो गोभी कद्दू क्रश हो चुकी है। अब हम इसको हल्का सा जो है गैस पर भून लेंगे। तो इसके लिए मैंने एक स्मॉल कढ़ाई ली है, उसमें डाला है थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल। इसमें हम डायरेक्ट इस गोभी को डाल देंगे, हम कुछ भी एक्स्ट्रा इसमें नहीं डाल रहे हैं। हमने सिर्फ यहाँ पे गोभी का इस्तेमाल किया है। और हम इसमें मसालों में डालेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ा सा सूखा धनिया और हरी मिर्ची डालेंगे कटी हुई दो से तीन। इससे ही इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाता है। अगर आपको बिल्कुल मतलब गोभी वाले ही पराठे खाने हैं तो आपको गोभी में कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं मिलाना चाहिए। तो गोभी के बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही अच्छे पराठे बनकर तैयार होते हैं। अब हम इसको हल्का सा सौते करेंगे ताकि इसमें जो भी वाटर है वो जो है सूख जाए। और अगर बहुत ही ज़्यादा पानी है गोभी में तो आप पहले हाथों से इसको अच्छे से निचोड़ लें, उसके बाद इस प्रोसेस को करें। तो देखिए मैंने यहाँ पे दो से तीन मिनट के लिए गोभी को अच्छी तरीके से भून लिया है। दबा दबा कर हम चेक कर लेंगे इसमें कोई पानी तो नहीं बचा है। तो देखिए गोभी जो है अच्छे से मतलब ड्राई हो चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसको ठंडा होने देंगे अच्छी तरीके से। तो और अब हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया कटा हुआ। तो खूब सारा हम इसमें हरा धनिया डालेंगे। तो यहाँ पे हमने हरा धनिया भी इसमें ऐड कर दिया है। आप चाहे तो गरम गरम में भी ऐड कर सकते हैं, उससे हरा धनिया थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है। तो हरा धनिया भी इसके साथ हमने मिला दिया है। अब हम तैयार करते हैं gobhi ke parathe बनाना। तो सबसे पहले मैं जैसे नॉर्मल पराठे बनाते हैं गोभी के, उसी तरीके से आपको बनाकर दिखाऊंगी जैसे हम राउंड शेप में बनाते हैं। अगर आप बिगनर हैं, आपको बिल्कुल भी gobhi ke parathe बनाने नहीं आते हैं, तो मैंने उसकी भी ट्रिक सिखाई है। आगे आप वीडियो कंप्लीट देखिए, आपको ये भी बताया है मैंने कि अगर आप बिगनर हैं तो आप किस तरीके से gobhi ke parathe बेल सकते हैं जो कि फटे नहीं, या फिर आप किसी भी स्टफ़ पराठे को इस तरीके से बना सकते हैं जैसा मैंने वीडियो में आगे बताया है। तो पराठे जो बिल्कुल भी नहीं फटेंगे, अगर आप बिगिनर हैं तब भी नहीं फटेंगे। तो सबसे पहले हम जो है नॉर्मल तरीके से पराठा बना लेते हैं एक। तो मैंने यहाँ पे जो है लोई ले ली है रोटी की, इसको इस तरीके से बड़ा कर लेंगे।
हाथों की हेल्प से। अब हम इसके अंदर अच्छी तरीके से स्टफिंग कर देंगे गोभी की। तो मैंने यहाँ पर अच्छे से गोभी ले लिया है और इसके अंदर मैंने रख दिया है। अब हम इसको चारों तरफ से अच्छी तरीके से बंद करेंगे ताकि जो है पराठा बिल्कुल भी नहीं खुले। अच्छी तरीके से दबा दबा कर हम इसको बंद कर देंगे। तो देखिए पराठे का जो पेड़ा है एकदम तैयार हो चुका है। पराठे बनाते हैं बस उसी तरीके से हम इसको बनाएंगे। अब हम लोई को जो है आटे में डस्ट कर लेंगे और अच्छी तरीके से जितना हमसे बड़ा हो सकता है यहाँ पर ये पराठा उतना बड़ा हम यहीं पे हाथों की हेल्प से कर लेंगे। उसके बाद हम इसको बेलन से बेलेंगे। तो देखिए अब हम इसको बेलन से बेल देंगे। नॉर्मली जैसा बेलते हैं बहुत इजीली बेल जाते हैं। gobhi ke parathe बहुत ही रेयरली फटते हैं। ये पराठे नॉर्मली फटते भी नहीं हैं, बट मैंने आपको सेकंड तरीका बताया है कि अगर आपको gobhi ke parathe नहीं आ, मतलब बनाए जा रहे हैं और वो फट रहे हैं बार बार, तो आपको किस तरीके से बनाना चाहिए। तो पहले हम फटाफट से इस पराठे को सेक लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे देसी घी का इस्तेमाल करते हुए पराठे को सेक लिया है। और ये देखिए हमारा क्रिस्पी पराठा सिक कर एकदम हो गया है तैयार, बिगनर्स पराठा। तो सबसे पहले हम एक नॉर्मल तरीके से रोटी बेलेंगे, जैसे कि नॉर्मली रोटी बेलते हैं, पेड़ा लेंगे और उसको अच्छे से डस्ट करके एक मीडियम साइज़ की हम यहाँ पे रोटी बेलकर तैयार कर लेंगे। इसके अंदर हम स्टफिंग रखेंगे, आप जितनी चाहें इसमें स्टफिंग भर सकते हैं। ये पराठे बिल्कुल भी नहीं फटते हैं। तो ये देखिए हमने इसमें अच्छी तरीके से स्टफिंग भर ली है, खूब सारी हमने इसमें स्टफिंग रख दी है। अब हम इसको फोल्ड करेंगे लेफ़्ट और राइट से, और ये जो है एकदम चौकोर पराठा बनता है। स्क्वायर शेप में ये पराठा बनकर तैयार होगा। ये पराठा बिल्कुल भी नहीं फटता है, बहुत ही अच्छा पराठा बनता है। अगर आप पहली बार पराठे बना रहे हैं और आपको पराठे स्टफ़ करने नहीं आते हैं तो इस तरीके से बनाइए। बहुत ही सिंपल तरीका है पराठे बनाने के लिए। तो देखिए मैंने इसको चारों तरफ से बंद कर लिया है, आटे में डस्ट कर दिया है। अब हम इसको हल्के हाथ से जो है अच्छी तरीके से बेल कर बड़ा कर लेंगे। तो देखिए हमारा फर्स्ट क्लास पराठा बेलकर एकदम तैयार हो चुका है। तो चलिए अब इसको फटाफट से हम सेक लेते हैं। तो हम यहाँ पे पराठे को दोनों तरफ से अच्छी तरीके से देसी घी लगाकर सेकेंगे। आप पराठे को क्रिस्पी बनाने के लिए पराठे को दबा दबा कर सेकेंगे। अगर आप पराठे को दबा दबा कर सेकते हैं तो पराठा बहुत ही अच्छा एकदम क्रिस्पी होकर सेकता है। तो इस तरीके से आप पराठे बनाएं, ये पराठे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं, डेफिनेटली आपको पसंद आएंगे। मैं एक पराठा आपको खोल कर दिखाती हूँ। तो देखिए ये पराठा जो हमने चौकोर बनाया था, इसके कोने कोने तक जो है बहुत अच्छे से स्टफिंग पहुंची है। बहुत ही अच्छा क्रिस्पी पराठा बनकर तैयार हुआ है। तो ज़रूर ट्राई करें।